So hello everyone, my name is Aditya shivhare और आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे हमारे Non Profit Organization की। अब Non Profit Organization एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ये भैया हमारे जो सी बी एस ई ट्वेल्थ में है उसमें अच्छा खासा मार्क्स में आता है, अच्छा खासा वेटेज में आता है। इसी के साथ साथ ये जो चैप्टर होता है ये बहुत ज़्यादा ईजी होता है, बट इसमें छोटी मोटी जो मिस्टेक्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, खासकर प्लस माइनस की या फिर लाइबिलिटी इनकम की या फिर किस Balance sheet में क्या होने वाला है, ये एक बहुत बड़ा इसमें एक सस्पेंस रहता है हमेशा। तो क्या होता है कि अगर हम इसके बेसिक्स को तैयार कर लेंगे तो हमको ये पूरा चैप्टर बहुत ही ईजिली बन जाएगा। तो इसके लिए हमको थोड़ा सा थ्योरी भी पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा प्रैक्टिकल भी पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे पहले आज इस इंट्रोडक्टरी वीडियो में समझते हैं कि Npo क्या होता है। तो चलो यार जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे Non Profit Organization की कि ये है क्या। तो बेसिकली जैसे कि इसका नाम बताता है कि ये कभी भी प्रॉफिट नहीं कमाता। तो प्रॉफिट नहीं कमाता तो ये किस लिए काम करता है? सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए काम करता है। लेकिन सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए भी हमको पैसे की ज़रूरत होती है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी मम्मी जो है वो आपके लिए खाना बनाती हैं रोज़, अब वो आपसे पैसे तो लेती नहीं है, तो वो भी एक नॉन प्रॉफिट हो गया। लेकिन वहाँ पर जब वो सब्जियाँ खरीदती हैं तो वहाँ पर उनको पैसा तो देना ही पड़ता है। तो वो ऐसे ही जो हमारा Non Profit Organizations होते हैं जो कि बहुत सारे लोगों की मदद करते हैं, उनको भी बहुत सारे एक्सपेंसेस पे करने पड़ते हैं और इन्हीं एक्सपेंसेस के लिए उनको भी कहीं ना कहीं से अर्निंग तो करनी ही पड़ेगी। तो अर्निंग करने के लिए इनके पास भी अर्निंग आती है, लेकिन वो गुड्स को बेच कर नहीं आती, कुछ भी चीज़ सेल करके नहीं आती। इनके पास अर्निंग्स आती है थ्रू हमारा हो गया फॉर एग्जाम्पल डोनेशन, किसी ने भैया चंदा दे दिया। फॉर एग्जाम्पल Subscriptions, Subscriptions यानी कि हो जाता है कि कोई भी एक फ़ीस देता है इनके ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ने के लिए। और इसके अलावा लेगेसीज हो गया, यानी कि अगर कोई मर गया और उसने अपनी विल इनके नाम कर दी, वो कहते हैं ना कि मैं अपना पूरा पैसा ट्रस्ट में दे दूंगा, तो वहाँ पर भैया ये हमारा हो जाता है। तो यहाँ पर इनके पास ऐसे इनकम्स आती है। लेकिन अब हम इनकी अकाउंटिंग क्यों कर रहे हैं? क्या होता है कि इसका भी यही रीज़न है कि इनके पास बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, ये लोग खर्चा बहुत करते हैं, इसलिए भैया इनको खर्चे का और जितना पैसा इनके पास आया है उन सब के लिए इनको अकाउंटिंग करनी पड़ती है। तो पूरा इनको भी एक हिसाब रखना पड़ता है कि भैया कितना पैसा खर्च हुआ, कितना आया, ताकि इनको भी पता चले कि अच्छा कितना पैसा इनके पास बचा है आगे खर्च करने के लिए। अच्छा, ये तो हो गई बेसिक बात, लेकिन इनकी अकाउंटिंग हम करेंगे कैसे, ये मेन क्वेश्चन आता है। इनकी अकाउंटिंग करने के लिए हम तीन चीज़ें करते हैं, तीन चीज़ बनाते हैं। सबसे पहले जैसा कि आप सब लोग जानते होंगे आ जाता है Receipts and Payments Account. तो Receipts and Payments Account एक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यही एक शुरुआत होती है। तो ये बहुत ही ईजी होता है, इसको बहुत आराम से समझ लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आता है हमारा Income and Expenditure Account. इसमें थोड़ा सा सबको प्रॉब्लम जाती है क्योंकि इसमें थोड़े से रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। Income and expenditure के बाद हमारा आ जाता है Balance sheet.
तो अब इनिशियली सबसे पहले हम सीखेंगे कि कैसे हम Receipts and Payments Account को बनाएंगे, बट उसके बाद जब हम अपने Class 12th के जो मेन क्वेश्चंस की तैयारी करेंगे तो हमको जब समझ में आएगा कि हमको Receipts and Payments Account already दिया होगा, लेकिन हमको Income and Expenditure Account और Balance sheet बनाना पड़ेगा। अब बहुत सारे लोग यहाँ पर खुश हो गए होंगे क्योंकि उनको लग रहा होगा कि यार हमको सिर्फ दो अकाउंट ही बनाने हैं, एक तो पहले से मिल गया। लेकिन यहाँ पर भी एक ट्विस्ट होता है। क्या होता है कि यहाँ पर हमको Income and Expenditure तो बनाना पड़ता है, लेकिन उसके साथ Balance sheet इंटू टू यानी कि दो Balance sheet यहाँ पर बनती हैं। अब ये थोड़ा सा एक नया ट्विस्ट आया है। क्या हो जाता है कि हमारी जो Balance sheet होती है वो एक ओपनिंग की बनती है, क्लोजिंग की बनती है, और उसके बारे में डिटेल्स हम बाद में समझेंगे। तो चलिए इसके बाद वाली वीडियो पे क्लिक करिए और उसमें हम समझते हैं कि हमारा Receipts and Payments Account क्या होता है।